अगर आप किसी low voltage area में यानि की ऐसे जगे रहते हैं जहां पे input low voltage की problem है और आपने अपने घर में कोई normal inverter लगा रखा है तो आपका inverter आपको काफी परिशानी में डाल सकता है low voltage area में रहने वाले लोगों की अकसर यही complain होती है कि घर में main supply होने के भाद भी उनका inverter बैटरी चार्जिंग नहीं करता और उनके घर का load main से ना चलके बैटरी से चलना शुरू हो जाता है जिससे बैटरी डिस्चार्ज होनी शुरू हो जाती है इसे थोड़ा detail में समझते हैं उसमें input voltage की range 220 या 230 वोल्ट की होती है लेकिन low voltage area में input mains की voltage लगभग 140 वोल्ट या उससे नीचे रहती है 140 वोल्ट की input voltage की range में एक normal inverter करीब 7 ampere से बैटरी चार्जिंग करता है अगर ये input voltage और भी कम होके 120 या 110 वोल्ट रह जाए तो एक normal inverter लगभग 1 या 1.5 ampere से बैटरी चार्जिंग करता है अगर आपने अपने घर में 120 या 1500 AH की बैटरी लगा रखी है तो उसको चार्ज करने के लिए ये चार्जिंग करण बहुत ही कम है 110 वोल्ट से नीचे ये inverter mains को sense करना बंद कर देता है और load बैटरी से चलाना शुरू कर देता है सुक्याब ने low voltage area में क्या rural area में रहने वाले लोगों के लिए एक ऐसा inverter बढ़ाया है जो 90 वोल्ट की कम input voltage को भी sense करता है और करीब 5 ampere से बैटरी चार्जिंग करता है इस चार्ट में हम normal inverter और falcon plus के अलग-अलग input voltage के range को देखेंगे और दोनों के battery charging ampere में कितना बड़ा फर्क है ये जानेंगे 140 वोल्ट पे एक normal inverter करीब 7 ampere से battery charging करता है वही falcon plus अपने maximum strength जो की 15 ampere है उससे battery charging करता है 130 वोल्ट पे normal inverter की charging लगभग 6 ampere से हो जाती है वही falcon plus अभी भी करीब 14 ampere से battery charging करता है 110 वोल्ट पे normal inverter की charging घट के 1 या 1.5 ampere रह जाती है वही falcon plus 110 वोल्ट पे 12 ampere की charging करन के साथ 1500 वोल्ट की battery को भी बड़ी असानी से charge कर सकता है जैसे ही input voltage 110 वोल्ट से कम होता है normal inverter mains को sense करना बंद कर देता है पर falcon plus 90 वोल्ट के low voltage input पे भी 5 ampere से battery charging करता है और 85 वोल्ट के बहुत ही कम input voltage पे आने के बाद ही mains को sense करना बंद कर देता है और battery discharging शुरू कर देता है इस लिए low voltage area में falcon plus लगाना ही उनके problems का एक मात्र solution है